परिदवाद शहर में हुई एक ही बरसातने प्रशासन वभाजपा सरकार के दावो की पूरी तरह से पूल खोल कर रख दी है हालत ये हो गये हैं कि सेक्टर हो या फिर कॉलोनिया सबी जगह कई-कई फूट पानी जमा होने के कारण लोगों को भारी अस्विधा पेश आ रही है लेकिन न तो भाजपा के जन प्रतिनिधी और नहीं अधिकारी लोगों की सूध ले रही है उक्तवक्तव्य प्रदी रिपीट उक्तवक्तव्य फरीदाबाद दिधानसवा श्रीतर के वरिष्ट कॉंग्रिसी नेता सुमित गौड ने सेक्टर आठ में जन समस्याओं का जायजा लेने के उपरांत उपस्थित जनों को संबूधित करते हुए व्यक्त किये गौड ने कहा कि एक ही बरसात के चलते सेक्टर आठ में लोगों का जीना मुखाल हो गया है लोगों के घरों तक पानी चला गया है जिससे उनका जीवन अस्त वेस्त हो गया है या हालत केवल सेक्टर आठ का नहीं बलके शेहर के सभी सेक्टरों का है जहां एक ही बरसात में सड़के जलमगन हो जाती है और लोगों की गाड़ियां तक खराब हो जाती है और लोग पानी पी पी कर भाजपा सरकार को कोसने में लगे हुए हैं इस मौके पर सेक्टर के लोगों ने एक स्वर में सुमित गौल को कॉंग्रिस के समर्थन में मतदान करने का विश्वास दिलाया दिलीप कुमार की रेपोर्ट